हेलो दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है शरण कुमार, आप लोग देख रहे हैं Indian Jugad Tech. दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको दो टेलीकॉम न्यूज़ यहाँ पर जो है बताने वाला हूँ। पहली जो न्यूज़ होने वाली है वो B S N L four G services को लेकर होने वाली है। आप लोग वेट कर रहे होंगे कि भाई BSNL की फोर जी सर्विसेज क्यों नहीं आ रही और ये कब आने वाली है, तो आज इस पर जो है काफ़ी बड़ा स्टेटमेंट आया है। लेकिन जो सेकेंड न्यूज़ है वो रिलायंस जियो की तरफ से उनकी एक नई ऐप को लेकर जो कि जो है यहाँ पर स्मार्ट टीवीज़ के लिए, जो एंड्रॉइड टीवीज़ है उनके लिए लॉन्च की गई है। दोनों खबरें पूरी डिटेल में आपको बताऊंगा। चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो।
आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, नीचे जो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन आ रहा है उसको आप प्रेस कीजिए और जो साइड में बेल आइकन आता है उस पर जो है आप क्लिक कीजिए और बाद में आप जो है ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कीजिए ताकि आप पाएँ लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले Indian Jugad Tech पर।
तो दोस्तों जैसा कि मैंने आप लोग को बताया कि यहाँ पर दो खबरें आ रही हैं BSNL 4G और Jio 4G को लेकर। पहले हम BSNL 4G के बारे में बात करते हैं। आप में से काफ़ी ज़्यादा लोग यहाँ पर वेट कर रहे होंगे कि भाई ये गवर्नमेंट कंपनी जो है यहाँ पर क्यों अपनी जो 4G services है वो इंडिया में अभी तक नहीं लेकर आ पा रही है और लोगों का इंतज़ार भी काफ़ी लंबा यहाँ पर होता जा रहा है क्योंकि सभी जो टेलीकॉम ऑपरेटर्स हैं वो काफ़ी समय पहले जो है इंडिया में 4G services यहाँ पर लेकर आ चुके हैं। अभी कुछ दिन पहले यहाँ पर न्यूज़ आई थी कि जो BSNL की 4G services होने वाली हैं उसके लिए जो यहाँ पर जो इक्विपमेंट्स यूज़ किए जाएंगे, जो BSNL ने जो अपनी यहाँ पर जो एप्लीकेशन सबमिट की थी वो कुछ कंपनियों के साथ में मिलकर जो है सबमिट की थी, जहां पर देखिए यहाँ पर जो कंपनियां थी नोकिया, एरिक्सन, सैमसंग थी। लेकिन यहाँ पर एक रिपोर्ट आई थी ईटी टेलीकॉम पर जिसमें बताया गया था कि जो है गवर्नमेंट ने जो है यहाँ पर अलाउ नहीं किया है कि आप जो फॉरेन कंपनियां हैं उनके इक्विपमेंट्स जो है BSNL की 4G services के लिए यूज़ नहीं कर सकते हैं। तो ऐसे में BSNL की जो 4G services है वो अभी के लिए आती हुई दिखाई नहीं दे रही है, क्योंकि BSNL की जो 4G services है अगर वो इंडियन इक्विपमेंट्स यानी कि जो इंडियन गियर प्रोवाइडर्स है उनके साथ में मिलकर आती है तो उसमें काफ़ी ज़्यादा टाइम यहाँ पर लगेगा। तो उसके हिसाब से यहाँ पर देखें तो अभी BSNL की 4G services के लिए आपको करीबन जो है 2022 के लास्ट तक का वेट करना पड़ सकता है। लेकिन एक स्टेटमेंट यहाँ पर आज दिया गया है, जो कि स्टेटमेंट दिया गया है यहाँ पर पार्लियामेंट में, और ये जो स्टेटमेंट दिया है वो यहाँ पर minister of state of communication यानी कि संजय धोत्रे जी हैं, उनके द्वारा ही जो है ये रिटर्न स्टेटमेंट दिया गया है। लोकसभा में आज स्टेटमेंट दिया गया है और उन्होंने कहा है state owned Bharat Sanchar Nigam limited BSNL expect roll out of 4G services to be completed in 18 to 24 months, parliament was informed on Wednesday. यानी कि उन्होंने ये कहा है कि 18 से 24 महीने के दौरान जो BSNL की 4G services है वो यहाँ पर आ जाएंगी। तो ऐसा उनके द्वारा स्टेटमेंट यहाँ पर दिया गया है। और जो है BSNL ने जो अपना इंटरेस्ट था वो दिखाया था यहाँ पर 1 जनवरी 2021 को, लेकिन यहाँ पर जो है अभी अलाउ नहीं किया गया है।
ऐसा जो है सारी चीज़ें यहाँ पर बताई गई है। तो करीबन जो है BSNL की जो 4G services हैं वो इंडिया में रोल आउट होने में करीबन 18 से 24 महीने लगने वाले हैं, यानी कि आपको 2022 तक का तो यहाँ पर वेट करना पड़ेगा। 2022 के लास्ट में ही आपको BSNL की 4G services यहाँ पर देखने को मिलेंगी। यानी कि यार जो प्राइवेट कंपनियां हैं वो तो यहाँ पर देखिए 4G services लेकर आ चुकी है, लेकिन BSNL को परमिशन नहीं दी जा रही है और हर बार जो है जो पीछे सरकार दिया जाता है BSNL की जो भी 4G services launch होने की डेट होती है, पहले बताया जा रहा था कि अप्रैल में लॉन्च होंगी, तो अब दो साल के लिए इन्हें और बढ़ा दिया गया, यानी कि दो साल तक की जो है BSNL की 4G services नहीं आने वाली है। और जब BSNL की शायद 4G services आएंगी, मुझे तो ऐसा लगता है इंडिया में जो वोडाफोन आइडिया है या रिलायंस जियो है या एयरटेल है, इन तीनों की 5G services 2022 तक तो शायद आ ही जाएंगी। तो गवर्नमेंट कंपनियों के साथ में पता नहीं गवर्नमेंट क्या क्या करती है, कैसे करती है, वो हमारी समझ से बाहर है। आप लोग बताना कि क्या BSNL के साथ में ये सही हो रहा है कि उनकी 4G services नहीं लॉन्च करने दी जा रही, वो आप लोग नीचे यार कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर से बताना। सेकंड जो न्यूज़ है मैंने आपको बताया था वो रिलायंस जियो की तरफ से, जहाँ पर जो रिलायंस जो है उन्होंने अपना जो ब्राउज़र है, आप लोगों को पता है रिलायंस जियो की तरफ से ब्राउज़र भी अवेलेबल है जिसका नाम है जियो पेजेस। पहले जो जियो ब्राउज़र के नाम से आता था, लेकिन अभी इसका नाम जो है कुछ समय पहले चेंज किया गया था, जियो पेजेस इसका नाम बदल दिया गया था। तो जियो पेजेस को अब जो है जो एंड्रॉइड टीवी है उनके लिए भी उपलब्ध करा दिया गया, यानी कि जो एंड्रॉइड जो प्ले स्टोर होता है जो आपके टीवी में होता है वहाँ से अब आप जो है जियो पेजेस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं और ये एंड्रॉइड टीवी के लिए अवेलेबल हो गया है। इसके कुछ एक फीचर्स यहाँ पर बताए गए हैं कि faster page load and easy navigation, उसके अलावा discover and watch trending videos, यानी कि आपको होम स्क्रीन पर जो है कुछ एक जो है वीडियोस वगैरह वहाँ पर मिल जाएंगे। आप लोग को पता है ब्राउज़र में जो है होम पेज पर काफ़ी ज़्यादा कंटेंट आपको देखने को मिलता है, तो उसी तरह का जो कंटेंट है वो यहाँ पर आपको पहले पेज पर मिल जाएगा। और यहाँ पर browser in browse in incognito mode और उसके अलावा search and browse in eight regional language, यानी कि आठ जो है यहाँ पर आपको भारतीय भाषाओं का जो सपोर्ट है वो देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा और फीचर्स की बात करें तो यहाँ पर बताया गया है कि एंड्रॉइड टीवी के लिए अभी तक जो ब्राउज़र था इंडिया का वो कोई भी एक भी ब्राउज़र नहीं था, लेकिन अभी यहाँ पर बताया गया है कि जो ब्राउज़र है इंडिया का पहला ब्राउज़र बन गया है, जियो पेजेस जो ब्राउज़र है वो इंडिया का पहला ब्राउज़र बन गया है, जहाँ पर आप लोग जो है एंड्रॉइड टीवी पर जो है इस ब्राउज़र का यूज़ कर पाओगे। तो ये कुछ न्यूज़ यार आप लोग के लिए आ रही थी। यहाँ पर देखिए आप लोग देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट मैं आपको दिखा देता हूँ। तो अभी तो यार मैं टीवी वगैरह इतना यूज़ नहीं कर रहा हूँ, मेरे पास भी एंड्रॉइड टीवी है, मैं आपको लाइव नहीं दिखा सकता हूँ, लेकिन स्क्रीनशॉट मैं आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों ये कुछ न्यूज़ आ रही थी आज आप लोग के लिए। आशा करता हूँ आज का वीडियो आप लोग को पसंद आएगा, तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद दोस्तों आज का वीडियो देखने के लिए।